नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easyway Global. दोस्तों, आज हम बात करेंगे anudeshak bharti उत्तर प्रदेश के बारे में। जो भर्ती निकाली गई है उत्तर प्रदेश में, बहुत सारी भर्तियां निकाली गई है। 2014 में भर्ती निकाली गई थी, 2015-16 में भर्ती निकाली गई, 2022 में भर्ती निकाली गई, तमाम भर्ती आई है। ठीक है, अब इन भर्तियों में दिक्कत क्या है कि कोई भी भर्ती क्लियर नहीं हुआ अभी तक, और इस पे बहस जारी है। अलग अलग बहुत सारे केसेस हैं, सारे भर्तियों पे केस है, हाईकोर्ट में चल रहा है। और इसमें एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है आप लोगों के लिए कि यहाँ पे आज मतलब 16 नवंबर को एक हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाला है। आज सुनवाई चल रही है, शाम तक उसका डिटेल्स आएगा, उस पर हम वीडियो बनाएंगे। लेकिन समझिए मैटर क्या है। ठीक है, अनुदेशक की भर्ती में सीटीआई अनिवार्यता को दरकिनार करने के खिलाफ बहस जारी। ठीक है ना, और इसमें जो न्यूज दिया गया है ये 2014 में जो 2400 समथिंग भर्ती आई थी उसके ऊपर ये न्यूज लाया गया है। न्यूज में ये बहुत सारे जो हमारे बेरोजगार संघ के युवा हैं CITS के, उन्होंने कोर्ट में इसको चैलेंज किया था जो 2014 में भर्ती आई थी उसको। उसमें क्या हुआ था कि सीटीआई अनिवार्य नहीं था, जबकि पूरे देश में सीटीआई अनिवार्य को लेकर डीजीटी बहुत पहले से 2008 के आसपास से ही नियम ला रही है, लागू कर रही है। और इसमें जो डिटेल्स दिया गया उसी के आधार पर यहाँ पे दिया गया कि जो सुनवाई होने वाली है उसका आधार क्या है, क्या होने वाला है, आइए थोड़ा सा पढ़ के समझ लेते हैं। लिखा है कि उत्तर प्रदेश औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा नियमावली के कई उपबंधों की वैधता चुनौती याचिका की सुनवाई 16 नवंबर की होगी, मतलब आज होगी। इसके तहत अनुदेशकों की भर्ती अर्हता में मनमानी करने और NCVT national council of vocational training के निर्देशों की अनदेखी करने का आरोप लगाया गया है। ठीक है ना, और ये जो केसेस है ना, बहुत पुराना केस है, उसकी हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे बेरोजगार औद्योगिक कल्याण समिति एवं 39 अन्य की याचिका की सुनवाई न्यायमूर्ति SP Kesarwani तथा न्यायमूर्ति राजेंद्र कुमार के खंडपीठ कर रही है। ठीक है ना, अब इस याचिका में तर्क दिया गया है कि NCVT के प्रस्ताव को स्वीकार कर 1996 में केंद्र सरकार ने CITS central training institute प्रशिक्षण के लिए राज्य एवं केंद्र सरकारों को नियमावली में बदलाव करने का निर्देश दिया था 1996 में ही। ठीक है, इसमें अनुदेशकों की भर्ती के लिए CITS अनिवार्य योग्यता रखने को कहा गया था। ठीक है, इसके तहत प्रदेश में 8 अगस्त 3 को नियम में संशोधित किया गया था। 4 माह के भीतर ही राज्य सरकार ने CITS को अनिवार्य की बजाय वरीयता में रखने का आदेश दिया, जिसे चुनौती दी गई। 16 नवंबर को इसकी 16 नवंबर को सुनवाई होगा, जिसमें राज्य सरकार और केंद्र सरकार की ओर से बहस होगी। राज्य सरकार और केंद्र सरकार की ओर से बहस होगी। और इसमें जो बेरोजगार CITS कल्याण समिति है वो याचिका दिए हुए हैं। लिखा हुआ पूरा मामला बहुत पुराना है, बातों को दिया गया, लेकिन अब तो बहुत सारा नियम में परिवर्तन किया गया है CITS अनिवार्य को लेकर। इसमें अनिवार्य नहीं था। और एक बात, बहुत बड़ी बात इसमें यह है कि सेम इसी तरह की एक केस की सुनवाई उत्तराखंड में किया गया था। उत्तराखंड सरकार के द्वारा वहां भी CTI को लागू नहीं किया गया था और उत्तराखंड हाई कोर्ट ने उस समय आदेश दिया था कि cits अनिवार्य किया जाए, पिछले वाली जो बहाली उसको रद्द किया जाए, नियमावली में परिवर्तन किया जाए। उस फैसला का भी आधार इसमें बनाया जा रहा है। तो आने वाले सभी भर्तियों पे संकट मंडरा रहा है यूपी में। जैसे 2014 की भर्ती निरस्त हो सकती है तो 2015 और 16 वाला भी निरस्त होगा, क्योंकि सेम नियमावली दोनों में है। इसके अलावा जो 2022 में नियमावली बनाया गया है इसमें भी बहुत सारे त्रुटियां हैं और इन त्रुटियों को ध्यान में रखते हुए इस पर भी हो सकता है प्रभाव पड़े और इसका भी केस अलग से चल रहा है। तो ओवरऑल काफी गोलमाल है, ठीक ना। पेशेंस रखिए, आज जो शाम तक न्यूज आएगा, जो अपडेट आएगा उस पर हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे। बस एक न्यूज था जो मैं आपको बताना चाहता हूं, क्योंकि बहुत ज्यादा वायरल हो रहा है, बहुत सारे cits के बच्चे कंफ्यूज हैं, ये जो न्यूज है किसके लिए है, क्यों इस पर क्या चल रहा है। तो सोच लीजिएगा, नौकरी होने के बाद भी नौकरी चली जाएगी अगर आप अकॉर्डिंग टू संवैधानिक नियमावली नहीं है, संविधान के अनुरूप नियमावली नहीं है, जैसे तैसे करके अगर बहाली सरकार पूरा करती है तो आगे भी नौकरी जाने की संभावना बनी रहती है। और सेम नियमावली 2022 में ऐसे बहुत सारी त्रुटियां हैं जिस पर हम लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, सरकार को हम लोग अवगत नहीं करा रहे हैं और आपस में लड़ रहे हैं। जो लोग जल्दीबाजी दिखा रहे हैं कि हम पेट का Exam दे दिए, हमको नौकरी दे दीजिए, वो लोग गलतफहमी में पड़े हुए हैं। अगर किसी भी तरह का कोई भी पॉइंट्स को अगर हाईकोर्ट ने नोटिस किया और उस पर फैसला सुना दिया तो बहाली कभी संभव नहीं है कि पूरा होगा। इसीलिए अगर नियम के तहत जो भी भर्ती नहीं हो रहा है उसमें कहीं त्रुटि आपको देख रहा है तो जरूर सरकार को सूचित करना है और उसको सुधार के हम लोग अच्छे तरीके से नौकरी ले, क्योंकि ये करियर का सवाल होता है। नौकरी मिलने के बाद नौकरी चली जाती है तो काफी मुश्किल होता है कि दोबारा से आप प्रयास करके नौकरी ले, ठीक है। और जो लेटेस्ट जो हमारी जो बहाली थी 2400 वाला, इस पर अभी कोई अपडेट नहीं, अपडेट आएगा तो बताएंगे, बाकी ये अपडेट है, ठीक है ना। बहुत सारे कैंडिडेट जो 15-16 वाले भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, जिसमें इंटरव्यू भी इस पर होने वाला है, इसका फैसला भी उसका बहाली निर्भर कर रहा है और इसका फैसला पॉजिटिव होता है वो भी हो जाएगा। अगर ये कैंसिल होता है तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है ना, सारी बहालियां कैंसिल हो जाएंगी। और 22 वाला जो भर्ती है इस पे सरकार हमें लगता है कि विचार करेंगी, कारण से कि उसमें भी जो नियमावली है बहुत सारी त्रुटियां इसके वजह से वो भी पेंडिंग में डाला गया है। बहुत लोगों को लग रहा होगा कि नहीं पेंडिंग Exam डेट नहीं मिल रहा है, जैसे कि कुछ ऑफिसर्स जो है सरकारी वो बता रहे थे ट्वीट करके, सरकार के पक्ष ले रहे थे कि अगस्त में आएगा, नवंबर में आएगा, अक्टूबर में डेट आएंगे, ऐसा कुछ नहीं है। उसमें बहुत सारी त्रुटियां हैं और कोर्ट में जो केसेस हुए हैं उसके आधार पर सरकार भी चाह रही है कि उसको सुधारा जाए, सरकार उस पर विचार कर रही है। अब विचार करने के बाद जो सरकार फैसला लेगी उसको आपको अपडेट मिल जाएगा। अगर फैसला लेती है कि Exam लेंगे तो Exam होगा, नहीं तो उसको भी कैंसिल करके फिर से फॉर्म भरा जा सकता है, ठीक है। तो चलिए ये अपडेट था, फिर एक वीडियो हम लाएंगे जिसमें पूरी तरह से डिटेल्स में हम बात करेंगे। Thank you so much, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो और एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।